So hello friends, welcome back to your channel. तो आज हम आपको एप्टीट्यूड वर्कशीट नंबर थ्री के क्वेश्चंस के सॉल्यूशन लेके आए हैं। अब आपको ये एप्टीट्यूड वर्कशीट नंबर थ्री आपको सॉल्व करने की दी थी, इसकी आंसर शीट भी अटैच थी, तो हमने इसको सॉल्व किया है क्योंकि इस तरह के क्वेश्चन हमने प्रैक्टिस नहीं किए थे। तो आइए इसलिए चलते हैं क्वेश्चन की तरफ। और क्वेश्चन में बढ़ने के पहले हमारे चैनल को जरूर से सब्सक्राइब कर लीजिए और हमारी वीडियो को लाइक किए ताकि हमारा मोटिवेशन बना रहे। तो आइए चलते हैं सीधे वीडियो की तरफ। पहला क्वेश्चन देखिए लिखा हुआ, answer the following question after observing following figure. तो आपको ये फिगर ऑब्जर्व करना है और उसके बाद नीचे दिए गए हुए क्वेश्चंस का आंसर देना है। तो अगर हम फिगर की तरफ देखें यहाँ पे, तो हमारे पास यहाँ पे ट्राइंगल बना हुआ है, यहाँ पे विलेजर्स का स्क्वायर बना हुआ है और लिटरेट बना हुआ है। अब आपको ध्यान रखना है ये जो शेप है क्या रिप्रेजेंट करता है। ट्राइंगल रिप्रेजेंट करेगा अनएम्प्लॉयड का, तो जितना यहाँ पे ट्राइंगल वाला रीजन होगा वो पूरा जो है आपको रिप्रेजेंट करेगा, ये पूरा पोर्शन रिप्रेजेंट करेगा अनएम्प्लॉयड पीपल का। ठीक है, अब ये विलेजर्स, विलेजर्स को रिप्रेजेंट किया गया है एक स्क्वायर से, तो ये जो पोर्शन पूरा स्क्वायर का है ये पूरा रिप्रेजेंट होगा विलेजर से। ठीक है, फिर लिटरेट को सर्कल से रिप्रेजेंट किया गया है, तो ये जो पूरा पोर्शन सर्कल का है, जितना भी इसके अंदर आएगा पोर्शन वो सब रिप्रेजेंट करेगा लिटरेट को। तो तीन यहाँ ऑप्शन दिए हैं, ट्राइंगल मतलब अनएम्प्लॉयड, स्क्वायर मतलब विलेजर्स और सर्कल मतलब लिटरेट। अब आइए चलते हैं पहले क्वेश्चन की तरफ। तो फर्स्ट क्वेश्चन अगर आप देखिए, यहाँ लिखा हुआ है calculate the total number of villagers from the figure. तो आपको क्या मांगा गया है यहाँ पे, कितने विलेजर्स हैं यहाँ पे, ऑप्शन आपके पास यहाँ दिए हुए हैं। तो आपको पता है विलेजर्स जो हैं वो रिप्रेजेंट होता है स्क्वायर से, तो उस स्क्वायर के अंदर जितनी भी नंबर्स होंगे सभी विलेजर्स को रिप्रेजेंट करेंगे। तो यहाँ पे क्या क्या है, नाइन है, फोर है, ट्वेंटी है और टेन है। तो ये टोटल कितना होता है, तो ये टोटल होता है आपका फोर्टी थ्री। ठीक है, तो आंसर इसका क्या होगा, सी फोर्टी थ्री। आइए देखते हैं क्वेश्चन नंबर टू। तो क्वेश्चन नंबर टू में पूछा गया है calculate the total number of urban literate unemployed people. अब इसमें तीन चीज पूछी गई है, अर्बन होना चाहिए, लिटरेट होना चाहिए, अनएम्प्लॉयड होना चाहिए। ठीक है, अब इसमें आप देखिए तो पहले पूछा है अर्बन, फिर पूछा है लिटरेट और तीसरा पूछा है अनएम्प्लॉयड। ठीक है, अब आप ये फिगर की तरफ देखेंगे तो स्क्वायर विलेजर्स को रिप्रेजेंट करता है, तो स्क्वायर के अंदर जितना भी पोर्शन आएगा वो विलेज को आएगा, अर्बन को रिप्रेजेंट नहीं करेगा। विलेजर्स का ऑपोजिट अर्बन है, तो इसका मतलब स्क्वायर को छोड़ के जितने नंबर होंगे, इसमें एट आ रहा है एक नंबर, ट्वेल्व आ रहा है और फिफ्टीन, यही नंबर है जो स्क्वायर को छोड़ के हैं, तो ये सभी अर्बन को रिप्रेजेंट करेंगे। अब अर्बन तो हो गया, ये लिटरेट होना चाहिए, लिटरेट रिप्रेजेंट हो रहा है आपका सर्कल से, तो सर्कल के अंदर जो नंबर आ रहा है वही लिटरेट होगा, तो वो क्या आ रहा है, एक ट्वेल्व आ रहा है। तो सर्कल के जो नंबर आ रहा है वो लिटरेट होगा। इसमें दो नंबर आ रहे हैं, एट आ रहा है और ट्वेल्व आ रहा है सर्कल को, स्क्वायर को छोड़ के। ठीक है, और तीसरा आ रहा है अनएम्प्लॉयड, तो अनएम्प्लॉयड होता है ट्राइंगल से रिप्रेजेंट, तो ठीक है, तो ट्राइंगल में जो अनएम्प्लॉयड है उसमें अनएम्प्लॉयड रीजन में सिर्फ ये ट्वेल्व आ रहा है और ये नहीं आ रहा है। तो इसका सही आंसर क्या होगा, इसका सही आंसर होगा ट्वेल्व। तो ऑप्शन नंबर डी इसका सही आंसर है ट्वेल्व। आइए चलते हैं क्वेश्चन नंबर थ्री की तरफ। फिर इसी फिगर में पूछा गया है calculate total number of villagers which are illiterate और अनएम्प्लॉयड। तो इसको कैसे सॉल्व करेंगे, चलिए फिगर की तरफ चलते हैं। तो विलेजर्स की बात करें तो विलेजर्स आपको पता है स्क्वायर में जितने होते हैं सब विलेजर्स हैं। तो इसमें चार नंबर आएंगे, नाइन आएगा, फोर आएगा, टेन आएगा और ट्वेंटी आएगा। अब पूछा है इलिटरेट, तो इलिटरेट वो जो लिटरेट नहीं हो, तो सर्कल जो है लिटरेट को रिप्रेजेंट करता है, तो सर्कल के बाहर वाली चीजें इलिटरेट रिप्रेजेंट करेंगे। तो इसमें ये खत्म हो गया, ये खत्म हो गया, ये नंबर बचा और ये नंबर बचा। ठीक है, तीसरा पूछा अनएम्प्लॉयड, तो अनएम्प्लॉयड रिप्रेजेंट होता है ट्राइंगल से, तो ट्राइंगल के अंदर ये नंबर आता है तो ये अनएम्प्लॉयड ही कैटेगरी में आएगा। ठीक है, और ये ट्राइंगल के बाहर आता है तो ये नंबर नहीं होगा, तो इसका सही आंसर क्या होगा, टेन। तो option number D, option number D जो टेन है वो इसका सही आंसर है। चलते हैं क्वेश्चन नंबर फोर की तरफ। इसी फिगर में पूछा है calculate total number of literate villagers who are unemployed. तो इसमें फिर हमको तीन चीजें हैं, तो हमको क्या क्या देखना है, हमको यहाँ पे देखना है लिटरेट भी होनी चाहिए, विलेजर्स भी होने चाहिए और अनएम्प्लॉयड भी होना चाहिए। अगर लिटरेट की बात करें तो लिटरेट तो रिप्रेजेंट होता है सर्कल से, तो इसके अंदर जितने भी नंबर आएंगे वो सभी जो है लिटरेट कहलाएंगे, मतलब आपका एट, ट्वेल्व, फोर, नाइन ये लिटरेट कैटेगरी में है। फिर विलेजर्स पूछा है तो विलेजर्स आपका स्क्वायर से रिप्रेजेंट होता है, तो स्क्वायर के अंदर जितने नंबर आएंगे वो सभी विलेजर्स होंगे। तो सर्कल और स्क्वायर के अंदर दो नंबर आ रहे हैं, फोर और नाइन, तो ये लिटरेट भी है विलेजर्स भी हैं। और पूछा गया अनएम्प्लॉयड, तो अनएम्प्लॉयड रिप्रेजेंट होता है ट्राइंगल से, तो ट्राइंगल और सर्कल और स्क्वायर में जो कॉमन नंबर आ रहा है वो फोर आ रहा है, मतलब लिटरेट भी हैं ये, विलेजर्स भी हैं, अनएम्प्लॉयड भी हैं। तो यहाँ पे नाइन खत्म हो जाएगा, तो सही आंसर इसका क्या होगा, फोर। तो फोर क्या है, ये वो है जो लिटरेट भी हैं, विलेजर्स भी हैं और अनएम्प्लॉयड भी हैं। चलते हैं क्वेश्चन नंबर फिफ्थ की तरफ। अब यहाँ पूछा गया calculate total number of literate villagers, तो आपको ये दोनों नाम पहले से अलग से नोट कर लीजिए, तो आपको सॉल्व करने में आसानी होगी। क्या क्या पूछा गया है, लिटरेट भी होना चाहिए और विलेजर भी होना चाहिए। तो आपको पता है लिटरेट सर्कल से रिप्रेजेंट होता है, तो सर्कल के अंदर कौन कौन नंबर है, एट, ट्वेल्व, फोर और नाइन। अब यहाँ पूछा गया उन्हें विलेजर्स भी होना चाहिए, विलेजर्स स्क्वायर से रिप्रेजेंट होता है, तो स्क्वायर के अंदर क्या क्या नंबर है, फोर, नाइन, टेन और ट्वेंटी। लेकिन जो दोनों के इंटरसेक्शन होना चाहिए सेट का, तो टेन और ट्वेंटी ये तो सर्कल के बाहर है तो ये दोनों होंगे ही नहीं। ठीक है, अब सर्कल के अंदर भी हो और स्क्वायर के अंदर भी हो, तो ये दो नंबर है, फोर है और नाइन है। ठीक है, तो इसका सही आंसर क्या होगा, फोर प्लस नाइन, ठीक है, फोर प्लस नाइन थर्टीन। देखते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्स कह रहा है calculate total number of illiterate villagers who are employed. तो एकदम साफ वर्ड होना चाहिए, इलिटरेट विलेजर्स और एम्प्लॉयड। तो सारे आंसर इसी फिगर में छुपे हुए हैं। इलिटरेट होना चाहिए, विलेजर होना चाहिए और एम्प्लॉयड होना चाहिए।
अब इलिटरेट का मतलब जो सर्कल के बाहर है, क्योंकि सर्कल रिप्रेजेंट कर रहा है लिटरेट को, तो सर्कल के बाहर यहाँ 15 है, 10 है और 20 है। ठीक, फिर पूछा गया विलेजर्स, तो विलेजर्स वो है जो स्क्वायर के अंदर है, तो स्क्वायर के अंदर 15 नहीं आता तो ये तो पहले ही कट हो गया। पूछा गया है विच आर एम्प्लॉयड, तो आपको पता है ट्राइंगल रिप्रेजेंट करता है अनएम्प्लॉयड को, तो ट्राइंगल के अंदर ये नंबर आ रहा है तो ये अनएम्प्लॉयड होगा। तो यही वो चीज होगी 20, जो कि इलिटरेट भी है, विलेजर्स भी है और एम्प्लॉयड भी। तो इसका सही आंसर क्या होगा, 20।